हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन। एकदम नया डिज़ाइन है और बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसे बना सकते हैं। बैक पार्ट को आपको अपने साइज़ के हिसाब से कट कर लेना है और डिज़ाइन यहाँ पे बोट नेक में है, इसके वजह से साढ़े छः इंच शोल्डर लिए हैं और आर्म होल की लंबाई यहाँ पे हम छः इंच दो पॉइंट ले लेंगे। ब्लाउज का टोटल लंबाई पंद्रह इंच में लिए हैं, चौदह इंच में इसे तैयार करना है। सीने का चौथाई भाग नौ इंच और दो इंच मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ पे छत्तीस साइज़ चेस्ट का ये वाला बैक पार्ट मैं रेडी कर रही हूँ। ऊपर से गले की चौड़ाई चार इंच ले लेंगे और यहाँ से गला का जो लंबाई है ना, आप अपने साइज़ के हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच में ले रही हूँ गले की लंबाई। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना डीप गला पहनते हैं आप ले सकते हैं। नीचे से गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच ले लेंगे और इस तरह से एक लाइन बना लेंगे। अब यहाँ से शोल्डर से लेकर के साढ़े तीन इंच पे यहाँ पे मार्क करेंगे और यहाँ से एक लाइन बना लेंगे। ऊपर की साइड आपको बोट नेक का शेप देना है, तो कोने से आपको डेढ़ इंच की दूरी पर एक तीर का निशान बनाना है और उसी निशान को टच करते हुए ऊपर के साइड का जो गला है ना, उसमें शेप दे देना है। और देखिए नीचे से भी आपको डेढ़ इंच पे लाइन बनाना है और उसी लाइन को टच करेंगे। ऊपर के साइड कॉर्नर से आपको ढाई इंच की दूरी लेनी है। यहाँ पे देखिए इस तरह से मिलाते हुए आपको गले में सेफ देना है। यहाँ पे साढ़े तीन इंच में मैं गले की चौड़ाई नीचे वाला जो गला है उसका ली हूँ। आप हल्का सा निशान को प्रेस करके दूसरे साइड भी ला के देख सकते हैं कि सेफ आपका कैसे आया है, उसमें सुधार भी ला सकते हैं। अब यहाँ पे पेपर पेस्टिंग लेंगे और इसको डबल फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ से इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद से आपको पिन लगा देना है ताकि मार्किंग करने में इधर उधर न खिसके। आप देख सकते हैं कि जो अंदर वाली मार्किंग है ना, बहुत क्लियर दिख रही है। बस उसी मार्किंग के ऊपर ना आपको यहाँ पे पेपर पेस्टिंग पे मार्किंग कर लेनी है। सेंटर पर ज़रूर मार्क कर लें। देखिए यहाँ पे सेंटर पे मैं मार्क कर रही हूँ। और इस मार्किंग को करने के बाद से ना अब एक एक इंच की दूरी पर आपको एकदम बराबर बराबर से बाहर के साइड मार्क करना है। ये वाला जो निशान है ना बाहर वाला, एक इंच की दूरी पर आपको एकदम बराबर से लगाना है क्योंकि सीधे साइड आएगा हमारा पेपर पेस्टिंग। देखिए पूरे पॉइंट्स को मिलाते हुए यहाँ पे सेप देंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो पहले पेपर पर कट करें और आपको गला लगे कि सही कटिंग हुआ है उसी को रख करके आप पेपर पेस्टिंग पे कट कर लें। देखिए यहाँ से एक चाप छोड़ के कट करेंगे इस तरह से।
गला को आपको ब्लाउज के बैक पार्ट के ऊपर नहीं कट करना है, हम पेपर पेस्टिंग के ऊपर ही कट करेंगे। मैं आपको समझाने के लिए ब्लाउज पे मार्क की थी, आप डायरेक्ट पेपर पेस्टिंग पर भी मार्किंग कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए गले की जो कटिंग है कंप्लीट हो गई है और आप देख सकते हैं शेप बहुत अच्छा आया है गले का। अब यहाँ पे अस्तर वाले कपड़े के ऊपर रख के इसको चिपका लेंगे और चारों तरफ से बाहर के साइड से आपको एकदम बराबर से कट करना है, इसमें कुछ भी आपको मार्जिन नहीं लेना है। एक चीज मैं आपको और बता रही हूँ, अगर आपका जो साड़ी का पीस होता है ना, जो मेन कपड़ा होता है, अगर वो मोटे कपड़े में है ना, तो आप अस्तर के ऊपर ना पेस्ट करके डायरेक्ट जो मेन कपड़ा होता है साड़ी का पीस, उसके ऊपर पेपर पेस्टिंग को पेस्ट कर लें, यानी चिपका लें। यहाँ पे जो साड़ी का पीस है ना, काफी लूज है और पतला कपड़ा है, पेपर पेस्टिंग अंदर से दिख सकता है। इसके लिए मैं पहले अस्तर पे पेस्ट की और उसके बाद से देखिए जो मेन कपड़ा है ना ब्लाउज का मेन पीस, उसके ऊपर अब रख के स्टिच कर रहे हैं। तो आपका टाइम का बचत होगा। अगर मेन कपड़ा थोड़ा सा मोटा है ना, तो आप डायरेक्ट मेन कपड़े के ऊपर ही रख के पेस्ट करें, अस्तर वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए फ्रेंड्स, बाहर की साइड भी ना एकदम कोने पर, एकदम कॉर्नर पर सिलाई लगा करके इसको सेट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए दोनों साइड सिलाई लगाने के बाद से ना बिल्कुल इसके बराबर से फिर से कट कर लेना है आपको। तो देखिए यहाँ से हम कट कर लिए हैं और कट करने के बाद से आपको अंदर का जो कपड़ा है उसे नहीं कट करना है। अब बाहर की साइड इसमें हम पाइपिंग बनाएँगे, तो उसके लिए आपको एक इंच में दो सूता कम चौड़ाई में कपड़ा लेना है। देखिए सीधे साइड से इसको नहीं स्टिच करेंगे, देखिए छोड़े देंगे यहाँ पे उल्टे साइड से आपको इसको स्टिच करना है। जो उरेबी पट्टी है ना उसको सीधे साइड से मिला के रखेंगे, लेकिन सिलाई आपको उल्टे साइड से लगानी है। क्यों? क्योंकि जो हमारा बाहर का पेपर पेस्टिंग वाला पार्ट है ना, उसमें से आप ज़्यादा कपड़ा पकड़ लोगे तो पाइपिंग मोटा हो जाएगा। पाइपिंग की पट्टी एक सूता बाहर की साइड निकालते जाना है और एकदम किनारे पर आपको सिलाई लगा लेना है। देखिए इस तरह से पट्टी को एक साइड से फोल्ड नहीं करना है क्योंकि अंदर की साइड चला जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ना अच्छे से गोलाई देते हुए पाइपिंग का सेफ देंगे। अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे पाइपिंग बनाने में तो आप पाइपिंग नहीं बनाएँगे तो भी चलेगा, इसके ऊपर लेस लगा सकते हैं बाद में। जब पोटली इसके अंदर सेट कर लें उसके बाद से इसके किनारे पर लेस लगा लें। देखिए कोने पर थोड़ा सा कट लगाएँगे और कट लगाने के बाद से इसको फोल्ड कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा पाइपिंग बन रहा है। यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा कट लगा लेना है, उसके बाद से इसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है। बाहर की साइड गले के ऊपर पाइपिंग यहाँ पर हमारा रेडी हो गया है और पाइपिंग को रेडी करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए आपको करना क्या है, इसको साइड में कर लेंगे। देखिए पाइपिंग रेडी है बाहर के साइड। और अब हम ब्लाउज का मेन कपड़ा लेंगे। आप देख सकते हैं ये ब्लाउज का पीस है।
तो यहाँ पे मेन कपड़े के ना, मेन कपड़ा को आपको सीधे साइड से रखना है और उसके ऊपर यहाँ पे अस्तर वाले पार्ट को रख के स्टिच कर लेंगे। अब अस्तर को बाहर के साइड पलटेंगे और जो मार्जिन है ना, अस्तर के साइड ही होना चाहिए। यहाँ पे मैं सीधे साइड से सिलाई लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ पे स्टोन है। अब इसको उल्टा करके ना चारों तरफ़ से सिलाई लगा करके मेन कपड़े के साथ सेट कर लेंगे। अब आपको करना क्या है, अस्तर के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है ना उसको कट करके आपको क्लीन कर लेना है। यहाँ पे क्लीन करने के बाद से ना इसको बीचों बीच से फोल्ड करेंगे और ध्यान रहे आपको उल्टे साइड से इसको फोल्ड करना है। सेंटर पर एक कट लगा दें ऊपर के साइड और नीचे सेंटर जहाँ भी आ रहा है ना बीचों बीच में आपको चौक से निशान बना लेना है। यहाँ पे निशान बहुत ही क्लियर दिख रहा है और अब हम गले पट्टी वाले पार्ट को भी लेंगे। इसको भी आपको बीचों बीच से फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरह से अच्छे से मिलाते हुए थोड़ा सा भी तिरछा नहीं होना चाहिए। ऊपर की साइड कट लगाएँगे और यहाँ पे जहाँ भी सेंटर आ रहा है, जहाँ भी फोल्डिंग आ रहा है, वहाँ पे आपको चौक से निशान बना लेना है। नीचे का निशान देखिए एक पर आना चाहिए और ऊपर का जो हम कट लगाए हैं दोनों एक पर आना चाहिए और यहाँ पे पिन लगा देंगे। अगर आपके पास पिन नहीं है तो सेंटर में एक सिलाई लगा लें। पिन लगाने के बाद से ना आपको पूरे गले के ऊपर सिलाई लगानी है। बिल्कुल पेपर पेस्टिंग को चिपकाते हुए आपको सिलाई को चलानी है। एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि जो गला पट्टी वाला पार्ट हम स्टिच कर रहे हैं ना, उल्टे साइड से आपको ब्लाउज के ऊपर रखना है। देखिए मैं उल्टे साइड रखी हूँ क्योंकि इस डिजाइन को हमें सीधे साइड फोल्ड करना होता है। जिस पट्टी को हम उल्टे साइड फोल्ड करते हैं उसको सीधे साइड से रख के स्टिच करते हैं, लेकिन यहाँ पे डिजाइन वाला पार्ट है ना, इसे सीधे साइड में फोल्ड करना है। इसकी वजह से मैं उल्टे साइड रख करके इसको स्टिच कर रही हूँ। एक चाप की दूरी पर आपको इसको कट कर लेना है। देखिए अंदर का जो कपड़ा है ना कटिंग हो गया है और अब पूरे राउंड में आपको छोटा छोटा कट लगा देना है ताकि अच्छे से फोल्ड हो जाए। कट लगाने के बाद से ना फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कॉर्नर पर ज़्यादा कपड़ा दिखे उसको भी आपको क्लीन कर लेना है। यहाँ पे कैंची के नोक से मैं कॉर्नर को बाहर की साइड कर रही हूँ, आप किसी भी नुकीले चीज से कर सकते हैं। दोनों साइड का कोना आपको अच्छे से बाहर की साइड कर लेना है और कोने को निकालने के बाद से यहाँ से हल्का सा नौखून से प्रेस करते हुए अब इस पट्टी को हम सीधे साइड फोल्ड करने वाले हैं। देखिए इस तरह से अब इसको हम सीधा कर लेंगे। देखिए सीधे साइड आ गए हैं और पट्टी को आपको सीधे साइड रख के अच्छे से प्रेस लगा लेना है। यहाँ पे प्रेस लगाने के बाद से ना बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा करके गले को पहले अच्छे से सेट कर लेंगे।
देखिए एक साइड सिलाई लगा लेंगे, दूसरी साइड नहीं लगाना है। ढाई इंच लंबाई चौड़ाई में आपको चारकोर कपड़ा यहाँ पे लेना है और यहाँ पे कॉटन लेंगे यानी रुई लेंगे, उसमें गोलाई देते हुए कपड़े के बिल्कुल बीच में रखेंगे। चारों तरफ़ से आपको कपड़े को अच्छे से खींचते हुए उसमें गोलाई देना है। देखिए पोटली का सेप दे देना है और यहाँ पे सेम कलर का धागा लेना है आपको, थोड़ा सा भी डिफरेंस धागा नहीं लेना है। अच्छे से गोलाई देते हुए देखिए इसको सेट कर लिए हैं। इसी तरह से बाकी पोटली को भी आपको रेडी कर लेना है। देखिए पूरे पोटली को रेडी करने के बाद से अब हम यहाँ पे एक साइड सिलाई नहीं लगाए हैं। जो भी पोटली का मार्जिन है ना, इस पट्टी के अंदर के साइड अच्छे से डालते जाएँगे। देखिए इस तरह से एक एक इंच की दूरी पर आपको पोटली को सेट करना है। यहाँ पे स्टोन है, इसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है मुझे। अगर आप प्लेन ब्लाउज के ऊपर इसको बना रहे हो तो और इजीली बन जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, दूसरे कोने तक हम आ गए हैं और यहाँ पे भी आपको एकदम बराबर की गैपिंग से पोटली को सेट कर लेना है। अब देखिए लास्ट तक ना पूरे गले के ऊपर पोटली सेट कर लिए हैं और पोटली सेट करने के बाद से देख सकते हैं इसका लुक बहुत ही अच्छा आ रहा है। यहाँ पे एक इंच चौड़ा पट्टी लेंगे, उरेबी पट्टी है। एक साइड से ना इस पट्टी को आपको एक चाप फोल्ड करके पहले सिलाई लगा लेना है। तो देखिए एक साइड से पट्टी को फोल्ड कर लिए हैं और फोल्ड करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसको बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद से ना अब अंदर का साइड का जो गला है ना उसके ऊपर यहाँ पे हम पाइपिंग बना रहे हैं। यहाँ पे देखिए दोनों का सीधा साइड अच्छे से मिला के रखना है और यहाँ पर भी आपको सिलाई उल्टे साइड से ही लगाना है। देखिए जो पाइपिंग की पट्टी है ना उसको एक सूता बाहर की साइड निकाल के रखे हैं और यहाँ पे जो हमारा ब्लाउज का गला है ना उसमें से आपको बस एक पॉइंट ही कपड़ा पकड़ना है। थोड़ा सा भी अगर आप कपड़ा ज्यादा पकड़ लेते हैं आप तो यहाँ पे पाइपिंग मोटी हो जाएगी। तो देखिए पूरे गले पर पट्टी को स्टिच कर लिए हैं और अब हम इसको सीधा करेंगे। यहाँ से सीधा करने के बाद से अब आपको पाइपिंग में गोलाई देनी है। देखिए इस तरह से।
एकदम बराबर से आपको पूरे गले में पाइपिंग सेट कर लेना है। यहाँ पे कोने पर ना दोनों साइड से अच्छे से फोल्ड करके पाइपिंग को सेट करना है। देखिए इस तरह से। इसी तरह से ना आपको पूरे गले में पाइपिंग बना लेना है। अब देखिए लास्ट तक हम आ गए हैं दूसरे कोने तक और इस साइड भी अच्छे से कॉर्नर पर पाइपिंग को सेट करना है। यहाँ पे देखिए एकदम अच्छे से गोलाई देते हुए ना लास्ट तक पाइपिंग बनाएँगे। तो यहाँ पे देखिए दूसरे साइड भी ना बहुत ही फिनिशिंग के साथ पाइपिंग बन गई है। यहाँ पे साढ़े चार इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा लेंगे और यहाँ पे कॉटन लेंगे और इसमें गोलाई देते हुए ना बिल्कुल सेंटर में इसके रखेंगे। जैसे पोटली बनाए थे ना उसी तरीके से बनेगा, लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा बनेगा। देखिए इस तरह से चारों तरफ़ से खींचते हुए कपड़े को आपको यहाँ पे इकट्ठा करना है, एकदम गोलाई का शेप दे देना है। अब सेम कलर का धागा लेंगे और यहाँ से इसको बांधेंगे। अच्छे से बांधने के बाद से ना नीचे की साइड आधा इंच छोड़ते हुए बाकी कपड़े को कट करना। देखिए यहाँ से आपको आधा इंच छोड़ देना है। और अब यहाँ पे रेडीमेड डोरी लिए हैं, जो कपड़ा है ना उसके बिल्कुल सेंटर में इस डोरी को अच्छे से सेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से, और उंगली से दबा के रखना है, डोरी ऊपर की साइड नहीं आना चाहिए। यहाँ पे चार तरह धागा लेना है सुई में और चारों तरफ़ से जो मार्जिन का आधा इंच कपड़ा था ना उसको धागे से लपेट लेना है और डोरी के साथ अच्छे से अटैच कर लेना है। यहाँ पे नॉट लगा देंगे और नॉट लगाने के बाद से यहाँ पे अब हम देखिए चार इंच दो सूता दोनों साइड से चार कोर कपड़ा लेंगे, पेपर सॉरी पेपर पेस्टिंग लेंगे। अभी इसको देखिए चार भाग में फोल्ड कर लेंगे। चार भाग में फोल्ड करने के बाद से ना यहाँ से दो दो इंच की दूरी पर आपको मार्किंग करनी है। इस तरह से देखिए तो दो दो इंच की दूरी पर आपको मार्क कर लेना है इस तरह से घुमाते हुए। और यहाँ से एकदम बिल्कुल गोलाई में आपको जिस तरह से सेफ आया उस तरह से कट कर लेना है। और आप देख सकते हैं एकदम गोल कट के यहाँ पे रेडी हो गया है।
यहाँ पे बराबर कर लेंगे। इसी तरह से आपको तीन पीस कट करके अस्तर के ऊपर रख के पेस्ट कर लेना है। देखिए चारों चारों तरफ़ से आपको चार इंच दो दो सूता आना चाहिए। अब इसको बीच से फोल्ड करके हाफ़ हाफ़ पे कट कर लेंगे, यानी आधा आधा आपको कट कर लेना है दोनों को। इसी तरह से पूरे पीस को कट करेंगे और अब हम मेन कपड़े को लेंगे। मेन कपड़े के सीधे साइड इसको रख के स्टिच करेंगे। इसको सिलने से पहले आपको ध्यान देना है कि पेपर पेस्टिंग के ऊपर आपको सिलाई नहीं चढ़ानी है, बिल्कुल उसको चिपकाते हुए आपको सिलाई लगानी है। इसीलिए नीचे के साइड हम एक चाप मार्जिन के लिए कट कर लिए हैं अस्तर वाले कपड़े को। इसको रख के देखिए इस तरह से स्टिच कर लेंगे पूरे राउंड में। यहाँ पे बिल्कुल बीचों बीच से कट कर लेना है। देखिए चारों तरफ़ से ना एक चाप कपड़े को छोड़ के कट कर लेंगे। छोटा छोटा कट लगा देंगे देखिए पूरे राउंड में और इसको पलट के सीधा कर लेंगे। यहाँ पे पलट के सीधा करने के बाद से ना देखिए दोनों को आपको पलट के सीधा कर लेना है। बाकी पीस को आपको सेम आइडिया से तैयार कर लेना है। अब इसके ऊपर प्रेस लगा देंगे तो अच्छे से एकदम सेट हो जाएगा। देखिए प्रेस लगा लिए हैं और अब यहाँ पे इसको रख के स्टिच करेंगे। तो आप देख सकते हैं किस तरह से तिरछे में इसको फोल्ड करके स्टिच कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए दो इंच में दो सूता कम आएगा सिलने के बाद से तो यहाँ भी दो इंच में दो सूता कम के दूरी पर आपको रख के स्टिच कर लेना है। अब यहाँ पे एक्स्ट्रे कपड़े को छाटेंगे और इसको पलट के सीधा कर लेंगे। इस तरह से सीधा करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए दूसरा पीस आपको लेना है और उसे भी रख के स्टिच कर लेना है। इसमें भी आपको डेढ़ डेढ़ इंच के बीच में डोरी को गैप देना है, उसके बाद उसको स्टिच करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सेम आइडिया से तीसरा पीस भी इस तरह से फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। गैपिंग तीनों में आपको बीच वाली जो गैपिंग है एकदम बराबर देनी है। और यहाँ पे देखिए दोनों लटकन आपको सेम आइडिया से रेडी कर लेना है। लटकन का लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही फैंसी आ रहा है। यहाँ पर अब हम जो हमारा डिज़ाइन का कोना है, यहाँ पर देखिए ऊपर की साइड का बोटनेक का जहाँ कॉर्नर है, वहाँ पर इस डोरी को अच्छे से सेट कर लेंगे। और यहाँ पे सेट करने के बाद से आपको दोनों साइड इसको अच्छे से टक कर लेना है। टक करने के बाद से नीचे की साइड जो हमारा टक्स लगता है उसे लगा लेंगे और यहाँ पे हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा टक्स लगाने के बाद से। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें। फाइनल लुक आप देख सकते हैं ब्लाउज का डिज़ाइन का बहुत ही बढ़िया आया है। इसके बाजू का भी डिज़ाइन अगर आपको देखना है तो एंड स्क्रीन पे जो वीडियो आएगा वही होगा। बहुत ही फैंसी डिज़ाइन मैंने बाजू पर भी बनाया है।
और यहाँ पे देखिए बाकी सारी वीडियो को भी आप जाके देखिए, बहुत ही आसान आसान वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। पहनने के बाद से इसकी फिटिंग भी आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी फिटिंग आ रही है इस डिज़ाइन की। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।